स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे साथ all India Anganwadi news channel में। मैं हूं sudhanshupatel और आप देख रहे हैं सच्ची खबरें। जी हां, मानदेय को लेकर के आज आप लोगों के लिए मैं बिल्कुल सच्ची खबर लेकर के आया हूं। अब इसमें कोई संदेह ही नहीं रहा कि आपको जो पंद्रह सौ रुपए आपके जो बढ़ाए गए थे वो मानदेय था या प्रोत्साहन, वो दरअसल आपका प्रोत्साहन ही निकला, क्योंकि हमारा पहला वीडियो आप लोगों ने देखा होगा, मैंने जैसे ही देखा था मुझे शक हुआ था ये प्रोत्साहन ही है, बराबर इसके लिए मैं आवाज लगाता रहा। अब ये सच्चाई निकल के बाहर खुद ही आ गई है, अब ये प्रोत्साहन है, साफ क्लियर हो गया है। लेकिन बहुत से लोग जो वार्ता में गए थे, बहनों संगठन की गई थी, वो जवाब नहीं दे पा रहे हैं। लेकिन मैं यहां पे ये कहना चाहूंगा सभी विपक्ष के सभी संगठनों से, क्योंकि जवाब आप मांग रहे हैं, जवाब उनके पास भी नहीं मिलेगा। देखिए, जो सरकार छलने के लिए बैठी हो उस, उस पर हम कितना भी भरोसा कर लें वो छलेगी, वो बिल्कुल छलेगी। इसमें कोई दो राय नहीं है कि हमारी बहनों के साथ में धोखा हुआ है। धोखा हम सबके साथ में हुआ, साथ में हमारी संगठन की बहनों के साथ में ही हुआ। अगर आज वो नहीं मानती हैं, आज उनको अभी भी लगता है कि यह मानदेय है, तो वो आपकी गलती होगी, क्योंकि यहाँ पे अब जैसा कि मैंने कहा था वो भी सत्य था, लेकिन वहां पे बहुत से लोगों ने विश्वास नहीं किया। आज आप लोगों को हम दिखा रहे हैं सात मार्च दो हज़ार उन्नीस को ये जो निर्गत किया गया है लेटर, ये है हमारा मोनिका एस गर्ग जो प्रमुख सचिव है उत्तर प्रदेश शासन की तरफ से, और ये है निदेशक जो बाल विकास एवं पुष्टाहार उत्तर प्रदेश लखनऊ, महिला एवं बाल विकास अनुभाग दो। तो आप लोगों को इसके बारे में जानकारी दे दूं, विषय इसका क्या है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ती, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती एवं सहायिकाओं के लिए प्रोत्साहन योजना के संबंध में। जैसा कि आप लोगों को एक बार और दिखाया गया था, फिलहाल उस पर साइन नहीं थे, यानी कि हस्ताक्षर नहीं थे, तो हम भी मान गए थे इस बात को लेकर। सभी बहनों ने कहा कि भैया ये आपका मानदेय ही है, प्रोत्साहन नहीं है, क्योंकि मुख्यमंत्री जी ने प्रोत्साहन भी कहा, मानदेय भी कहा। ये उनकी होशियारी कही जाएगी कि उन्होंने दोनों शब्द एक साथ लेकर के चले, ले, जिससे आंगन और हम लोगों को भरोसा दिलाया गया कि ये मानदेय ही है। दरअसल शंका जो बनी थी वो शंका को लेकर के आगे बढ़ते रहे, आवाज लगती रही। और मैंने कल भी आपको बताया था कि वो मानदेय प्रोत्साहन है, इस बात को लेकर के मैंने फिर भी कहा था सभी संगठन की जो बहनें हैं इसको अभी सोच लें, अन्यथा दो साल बाद जो यानी कि एक साल तो बीत चुका, दो हज़ार उन्नीस तो चला ही जाएगा, अब बचा है आपका दो हज़ार बीस जो, तो दो हज़ार बीस एक साल बाद हमको फिर लड़ना पड़ेगा। क्या हम लोग बार बार धरने पर लड़ते रहेंगे और लाठियां खाते रहेंगे, हम कब तक ये सब चलता रहेगा? तो यही चीजें थी, लेकिन आज पक्का हो चुका कि आपका प्रोत्साहन था। दूसरी बात, सबसे बड़ी बात मैं कहना चाहूंगा सभी संगठनों से, और जो भी संगठन आपस में लड़ते हो या एक दूसरे पर भरोसा ना हो, प्लीज अब बहुत हो चुका, अब जो है आप लोग एक हो जाए, क्योंकि आपकी अगर जब एकता नहीं मिलती है, और मैं जानता हूं बहुत सी बहनें संगठन की होंगी जो एक होने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं होंगी, वो वो खुद उस ओर नहीं जा रही हैं जहां पे आंगनबाड़ी बहनों को वो ले जा सकती थी, यानी कि वो अच्छी राह पर नहीं चल रही है। कारण उनका यही है, उनके मन में कुछ ना कुछ चल रहा है, इसी वजह से एकता के लिए नहीं बढ़ती है। जो बहन आंगनबाड़ी के हित के लिए आगे बढ़ेगी वो एकता के लिए सर्वप्रथम आगे आएगी। यहाँ पे कुछ संगठन के द्वारा धरना भी किया गया, गिरीश पांडे के संगठन के द्वारा धरना किया गया, इसी का विरोध भी किया गया। मैं कहना चाहूंगा क्योंकि हमारा काम है, हम सच्चाई के साथ रहेंगे, क्योंकि अभी तक जो दिखा, जिन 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 बहनों ने हमारी जो प्रयास किए उनका प्रयास सराहनीय रहा और हम उनकी बुराई बिल्कुल नहीं करते हैं, क्योंकि उन्होंने जो किया वो अपने हिसाब से किया। जब सरकार ने छलावा किया है तो सरकार को सोचना चाहिए। पहली बात, तीन माह का जब समय सरकार ने दिया था उसके बाद बोला था हम सम्मानजनक मानदेय करेंगे, इसके लिए वोट भी लिए, तो सरकार का ही प्रथम दायित्व था कि वो खुद बिना धरने के हमारी बहनों का मानदेय बढ़ाया जाता, तब हम लोगों को यकीन होता इस सरकार पर। लेकिन हम दो साल तक लड़ते रहे, धरना करते रहे, उसके बाद में मजबूर होकर सरकार ने बढ़ाया, वो बढ़ाया भी क्या, फिर वो आप लोगों के सामने है। ये पांच पंद्रह सौ रुपए जो पता नहीं कितने मानक पूरे करने होंगे उसके बाद आपको ये मिलने वाले हैं, वो भी 2020 के बाद में इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। तो चलिए अब आप देख लेते हैं, आपको ये एक्स्ट्रा बातें जो चार मिनट की मैंने बताई उसमें आपको ये क्लियर हो गया होगा कि मानदेय नहीं है, ये बिल्कुल हकीकत है। अब एक तरह से आप लोगों को मैंने इसके बारे में पूर्णतया जानकारी दी है। यहाँ पे उपरोक्त जो विधेयक आपके पत्र संख्या, क्योंकि वो लेटर था उसमें कुछ साफ नहीं लिखा था, लेकिन लिखा था, वो अपलोड किया गया था, लेकिन ये सात तारीख को अभी डाला गया है और इसमें सब डिटेल से लिखा है। अगर अभी भी कोई हमसे ये कहना चाहता है कि ये मानदेय नहीं, ये प्रोत्साहन नहीं मानदेय है, तो भैया 2020 के बाद हम आपसे ही मिलेंगे जब ये प्रोत्साहन ही निकलेगा, फिर आप क्या जवाब देंगे, ये तमाम चीजें हैं। तो इससे अच्छा यह है कि आज आप सब एक एकत्र होकर के इस सरकार से पूछें कि जो आपने किया है आंगनबाड़ियों के साथ में वो धोखा नहीं तो और क्या है। इसको लेकर के आपको बता दूं, यहां पे धरने पर उतर के आए हैं महिला, आपका उत्तर प्रदेश जो महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ, जिसके राजेश श्रीवास्तव मंडल संरक्षक हैं। और आपको बताना चाहूंगा तो इसमें लिखा है, सेवा में माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश शासन लखनऊ, ज्ञापन सौंपा गया है आठ तारीख को, यानी कि कल ज्ञापन दिया गया है। और इसमें लिखा है जो उत्तर प्रदेश शासन लखनऊ द्वारा जिलाधिकारी जनपद गोंडा, गोंडा से सभी लोगों ने यह ज्ञापन दिया कि आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ ने धोखा दिवस के रूप में मनाने के लिए बाध्य हैं। आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों के मानदेय में पंद्रह सौ रुपए की वृद्धि जो किया गया है, उक्त क्रम का शासनादेश जब आया तब उक्त बढ़ोतरी मात्र एक वर्ष के लिए प्रोत्साहन भत्ता के जो है आपका अल्प में देय होगा। ये तमाम चीजें हैं। यह नारी शक्ति के साथ धोखा है, बिल्कुल नारी शक्ति के साथ धोखा कहा जाएगा। पहली बात, सरकार को एक सुनहरा मौका था, वही चीजें होती है ना। अब क्या बताएं, सत्ता में जान, जाना है सरकार को, लग रहा है इसी वजह से ऐसे काम करते जा रहे हैं। नहीं तो दो साल जो आपने वादे किए उनसे मुकर क्यों रहे हैं? ये प्रोत्साहन का आप दिखावा क्यों दिखा रहे हैं लोगों को? आप कहते हैं नारी सशक्तिकरण का आप नारा लगाते हैं, ऊपर से इतनी बड़ी बड़ी बातें मारते हैं, हमारी सरकार ये करेगी, हमारी सरकार ने ये कर दिया, पंद्रह सौ दे रहे, दो साल बाद फिर ये लोग कहाँ जाएंगे? मान लीजिए आपकी सरकार नहीं बनी, दूसरी सरकार आई, फिर ये लोग क्या करेंगे? आपकी भी सरकार रहेगी तो क्या हम लोग फिर धरने पर आएंगे?
जब तीन माह कह करके आपने हमको दो साल लगवा दिए बहनों को, ये सभी संगठन इतने संगठन हो करके बार बार धरना किया दो साल तक, तब जाके ये सब मिला। तो ये आवाज है सरकार से, उनके कानों तक जानी चाहिए। और वीडियो को लाइक और शेयर शेयर बिल्कुल करना, ताकि मैं, मुझे लाइक की जरूरत नहीं, आप करें या ना करें, क्योंकि हम बोलते हैं, हम चाहते हैं कि इसको बस आप शेयर करें ताकि लोग तो कम से कम देख पाएं कि हाँ यहाँ पे कुछ बताया जा रहा है आंगनबाड़ियों की भलाई को लेकर के। और आपको मैं बताना चाहूंगा, उक्त क्रम का शासनादेश आ गया तब जाके आंखें खुली हैं लोगों की। अतः आपसे जो है आग्रह है कि उक्त शासनादेश को निरस्त, जो आपका निरस्त करते हुए बताया जा रहा है कि प्रोत्साहन भत्ते को मानदेय के अल्प में जो है रूप में यानी कि स्वीकृत करने का कष्ट करें, तो ये अच्छी बात है। अगर मानदेय के रूप में इसको स्वीकृत करते हैं, उसके बाद दूसरा आप जारी करते हैं शासनादेश, तब तो ठीक होगा, अन्यथा जो लोकसभा चुनाव है 2019 का, उसमें सरकार को इसका खामियाजा भी भुगतने को बिल्कुल दिखेगा, क्योंकि हम यहाँ पे जानते हैं कितनी बहनें देख रही हैं और क्या उनके मन में चल रहा है। हमारा मेन काम यही है कि हम देखते हैं लोगों का दिमाग किधर जा रहा है, क्योंकि आप उनके साथ अगर ये कर रहे हैं, धोखेबाजी कर रहे हैं, तो उसका आपको बिल्कुल जो मिलेगा फल वो आपको भुगतना पड़ेगा। दूसरी बात, मध्य प्रदेश में कांग्रेस ने गलत किया, दस दिन का नियमितीकरण कर करके दो महीने से बहनें बैठी हैं और कल पुलिस वालों के साथ वहां पे झड़प भी हुई। जिस लेकिन महिलाएं क्यों दबेंगी भाई, आप उनके अधिकारों को तो छीन नहीं सकते हैं। तो वो अपना रैली कर रही थी और वो उन्होंने रैली की और रैली उनकी आपको दिखाई भी गई। तो योगिता दीदी थी, योगिता कावड़े मध्य प्रदेश से बहन है, तो उनका भी वीडियो सुबह देखा। आप आज ये उत्तर प्रदेश का मुख्य वीडियो, ये बहुत बड़ा वीडियो कहा जाएगा, क्योंकि आज खुलासा ये हो चुका है पूर्णतया, अब कोई शक नहीं रहा है इसको लेकर के। आप विरोध भी हुआ गोंडा में, आपको उसकी भी तस्वीरें हम दिखाएंगे और इंतजार करिए। फिलहाल के लिए आपको इसके बारे में थोड़ा और जानकारी दे दूं। इसमें लिखा है प्रोत्साहन राशि पाने हेतु अर्हता क्या है, यानी कि आपको क्या करना होगा तब आपको ये प्रोत्साहन प्राप्त हो पाएगा। तो प्रोत्साहन राशि पाने के लिए केवल वही कार्यकर्ता एवं सहायिका जो अर्ह एवं पात्र होंगी जिनका केंद्र जो है माह में कम से कम 25 दिन खुलेगा, यानी कि 30 दिन का माह नेचुरल यानी कि ऐसे माना जाता है सामान्य रूप से, तो उसमें आपको 25 दिन पहली बात तो केंद्र पर जाना पड़ेगा, इससे ज्यादा छुट्टी नहीं होनी चाहिए। जो फरवरी का माह 28 दिन का होता है उसमें कम से कम 23 दिन, तो ये तमाम चीजें हैं। दूसरी बात जो निकल के आती है वो क्या आपको करना होगा, मानक जो है इसमें लिखा है केंद्र पर पंजीकृत लाभार्थियों और पुष्टाहार लाभार्थियों की सूची सूचियां जो है उपलब्ध होंगी, जो नियमित रूप से जो आपका अध्यावित की जाएंगी और विभागीय वेबसाइट वगैरह पर जो आपका है उस पर अप, आपकी अपलोड भी की जाएंगी, यानी प्रदर्शित होती रहेंगी ये तमाम चीजें। तो आपको डाटा भी मोबाइल के जरिए सही सही भरना पड़ेगा ये तमाम चीजें। तो अपना यानी कि काम भी सरकार खूब कराएगी, अच्छे से कराएगी, उसके बाद ही आपको प्रोत्साहन मिल पाएगा। अगर काम अच्छा नहीं तो प्रोत्साहन भी नहीं मिलेगा, ये भी आप याद रखना। लेकिन हमें इन चीजों से लेना देना नहीं है, काम हम तब भी कर रहे थे, काम हम आज भी कर रहे हैं और काम आगे भी करते रहेंगे। पूरी जिम्मेदारी के साथ में कर रहे थे, जिम्मेदारी के साथ में करेंगे। बीएलओ जैसे निर्वाचन आयोग के काम इतने बड़े बड़े सौंपे जा सकते हैं बीएलओ वगैरह के आंगनबाड़ी पर, तो आंगनबाड़ी योग्य है एक अच्छा सम्मानजनक मानदेय पाने के लिए, ना कि ये प्रोत्साहन राशियां पाने के लिए सौ सौ, दो दो सौ, पांच पांच सौ, जिसकी लिमिट है सिर्फ 2020 तक, उसके बाद में क्या है फिर धरने पर बैठ जाएं, तो कब तक ये चलेगा? उन्नति कर, करने वाले प्रदेश के लिए ये सब शोभा नहीं देता है कि दो दो साल के बाद आपके वहां की महिलाएं आकर के रोडों पर धरना करें और चक्का जाम करें। उनके साथ ये कहा जाए, बातों से कह दिया जाता है आप यशोदा माएँ, आप तो ललने पाल रही हैं, आप कितने लोगों को से पाल कर बड़ा कर रही हैं और ये तमाम चीजें। तो लेकिन उनके बच्चे क्या करें, ये भी तो एक सवाल सरकार से है। तालियां बजाने के लिए बहुत बजा देते हैं। आशा वर्करों को बहुत बहुत रसोईया बहनों को मैं कहना चाहूंगा बहुत धन्यवाद देता हूं, जिन बहनों ने वहां पे आवाज उठाई। मुख्यमंत्री जी ने जैसे ही कहा था तमाम चीजें लपेटने की कोशिश की गई, वैसे ही वहां पे एक जो रसोईया बहन थी खड़ी होकर के तुरंत खड़ी हो गई, बोली कि भैया क्या ये पंद्रह सौ रुपए से हमारे परिवार चलेंगे, ये तमाम चीजें हैं, आप ये बातें कहकर निकल रहे थे। बहुत कुछ उन्होंने कहा, तो ऐसे उनको बैठा दिया गया, बोल दिया गया मुख्यमंत्री जी के द्वारा कि क्या आपको पुराना वाला ही चाहिए, ये तमाम चीजें। तो कब तक ये चलता रहेगा, हम लोगों के साथ में धोखा ये कब तक होगा, ये तमाम चीजें। फीडिंग के लिए वगैरह बताया जा रहा है, जो आपका पुष्टाहार यहाँ पे लिखा है फरवरी एवं मार्च 2019 तक वर्ष 2019 से 20 में दे प्रोत्साहन राशि के मानक। ये समझ लीजिए, आपको इसको लेकर के मैं एक सुबह वीडियो आप लोगों के लिए मैं लाऊंगा, इसको लेकर के डिटेल से, इसमें बहुत कुछ जानकारियां हैं, कैसे कैसे आपको क्या क्या मिलने वाला है इसके बारे में मैं आप लोगों को सुबह अच्छे से वीडियो आपको दिखाऊंगा। डायरी रजिस्टर एवं वेबसाइट वगैरह सब कुछ क्या आपको कैसे फीड करने होंगे, कहां कहां क्या करना होगा, उसके बाद में आपको ये प्रोत्साहन राशि मिलेगी। तो ये तमाम चीजें हैं, तो इसको लेकर के एक बड़ा वीडियो आपका आएगा सुबह। और फिलहाल के लिए आज आप लोगों को मैं ये जानकारी जरूर दे दूं, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया कि आपका वो प्रोत्साहन ही निकला है, जैसा कि मुझे बिल्कुल शक था और मैंने और वैसे ही मैंने वीडियो भी बनाया था कुछ दिन पहले, लेकिन मुझे समझाया गया बहनों के द्वारा, लेकिन मुझे मैं उनकी बहनों की गलती बिल्कुल नहीं मानता हूं, क्योंकि सरकार ने गलती की है तो भुगतना सरकार को पड़ेगा। बहनों के साथ उन्होंने खुद धोखा किया है, मानदेय कह करके आप इमोशंस के साथ खेलती रही सरकार, सम्मानजनक देंगे और दस दस हजार के वादे करते रहे मुख्यमंत्री जी तमाम रैलियों में जाकर के, वोट पर भी बटोरे गए खूब, लेकिन ये 2019 में ये भारी पड़ेगा, क्योंकि हमने बहुत से लोगों से बात की है, बहुत से लोगों का बस यही कहना है कि हमारे साथ कुछ भी अच्छा नहीं हुआ। हम जहां भी जाते हैं, आपको बता दूं, गौशाला के लिए सरकार ने पैसे दिए, लेकिन क्या सरकार उसके लिए जांच नहीं करवा सकती है? सरकार को चाहिए कि वो जांच करवाए सबसे पहले। जहां जहां हम जाते हैं वहां देखते हैं बेचारे स्कूल के आजू बाजू में जो बिल्डिंग वगैरह खाली पड़ी होती है सरकारी भवन टाइप की, वहां पे जानवरों को बंद करके ताला मार दिया जाता है और खाने के लिए वहां पे उनको एक चारा का एक तिनका तक नहीं मिलता है घास का। वो क्या खाएंगे जानवर, भूखे जानवर मर रहे हैं बहुत जगह, इटावा से भी वगैरह मैंने दिखाया था आप लोगों को। तो ऐसे एक जगह नहीं, दो तीन जगह से मुझे खबरें मिली। कब तक ये दिखाते रहे, कब तक ये चलता रहेगा? सरकार कहती है तो उसको कम से कम करे। पैसा आप भेजते हैं, कहीं भी भेजते हैं, आपका दायित्व तो बनता है भेजने के बाद में आप जाएं वहां पे देखें विकास कितना हुआ उस पैसे से और वो पैसा जा कहां रहा है। इस पर भी नजर रखने के लिए आपको शायद एक कमेटी बना लेनी चाहिए थी ताकि ये हो। अगर नहीं, अगर है तो उसको एक्टिव करिए, लोगों के पास जाए, वहां देखे कि जानवरों के साथ भी क्या होता है। ये तमाम चीजें हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते हमारे यहाँ पे जो जानवरों के लिए इतना सब कदम उठाए गए हैं, लेकिन ये किसानों के पास अगर खेत में घूमेंगे तो किसानों की फसलें बर्बाद होंगी, और अगर इनको बंद करके सिर्फ बंद कर दिया जाता है तो बेचारे भूखे मर जाएंगे, खाएंगे क्या? तो ये भी पाप है। तो मैं नहीं चाहता ये सब हो, मैं चाहता हूं सरकार ने अगर पैसा बजट लाई है इन लोगों के लिए और लाई है पैसा, मुझे पता है, और, और वो वहां पे लग नहीं रहा है, इसका बहुत ज़्यादा दुख होता है। तो दूसरी बात यह है कि आंगनबाड़ियों के साथ ये जो छलावा किया गया वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होगा सभी बहनों को, और उनका यही कहना है। तो आगे जो हमारा वीडियो आने वाला है वो आप लोगों के इसी वीडियो को लेकर के पूर्ण पूर्णतः आएगा। इसमें हम एक एक बात आपको समझाएंगे। ये जो मेरे पास लेटर आया है सात मार्च का, और बहुत ही खास वीडियो होने वाला है। तो फिलहाल के लिए आपको बता दूं, ये धरना वगैरह किया गया, इसके बारे में भी हम जानकारी देने वाले हैं। गोंडा से हमारी बहनें थी बहुत ज़्यादा और फोटो वगैरह भी पहुंच चुकी है। लेकिन आप लोगों से लास्ट चलते हुए समय में मेरी एक भी विनती है कि आप लोग पहली बात संगठन की बहनें आपस में अब मत लड़िए, बहुत आप लड़ चुके और इसको मैं देख देख कर भी बहुत परेशान होता रहा। मैंने बहुत कोशिश की आप लोगों को समझाने के लिए, लेकिन एकता नहीं दिखी और कहीं ना कहीं हम भी अपने प्रयासों को कम कर देते थे ये जान करके कि क्या करें, किसी न किसी में तो गलतियां होंगी। लेकिन अगर इसी बात को हम लेकर के बैठे रहेंगे किसी न किसी में गलतियां हैं, अरे जिसमें गलतियां हैं उसको छोड़िए ना, उसको अलग करिए। पूरा प्रदेश की बहनें आपकी राह देख रही हैं, कम से कम आप एक सच्चाई के साथ उभर के तो आइए, पूरी जिम्मेदारी के साथ में कुछ आंगनबाड़ियों के लिए करिए, छोड़ के कम से कम मत जाइए आंगनबाड़ियों को बीच में, तब तो भलाई है, अन्यथा ये प्रोत्साहन मिलेगा, इससे किसी का भला होने वाला नहीं है, ना ही इससे किसी का साथ मिल पाएगा सरकार को, ना ही इससे विकास हो पाएगा। दूसरी बात, सरकार को ये आइडिया देता कौन है? जो उनके नीचे के स्तर के अधिकारी लोग होते हैं, डीएम जी हो या एसडीएम जी हो या हमारे जिलाधिकारी जी हो, कोई भी हो, मुझे नहीं पता कौन उनको ये चीजें राय देता कि आंगनबाड़ियों के साथ ये कर दीजिए और इनको प्रोत्साहन दे दीजिए, इतने में खुश हो जाएंगे, या ये संगठन के ही लोगों के जो क्रियाकलाप होते हैं जो लोग मिल करके ये सब करते जाते हैं, मुझे नहीं पता, ना मुझे इन चीजों से लेना देना है। लेकिन ये बात मुख्यमंत्री जी को खुद सोचनी चाहिए कि अगर आपके राज्य में जनता खुश नहीं होगी और वहां पे आप विकास नहीं कर पाएंगे, दूसरों के कहने पर आप ये कदम उठाते रहेंगे, आप धोखाधड़ी करते रहेंगे, तो क्या होगा आने वाले समय में? जनता आपके खिलाफ होगी ना, आपकी सरकार कुर्सी से भी जाएगी, ये तमाम चीजें हैं। तो इससे ना हमारे प्रदेश का विकास होगा। सबसे अहम कड़ी निकल के बाद में आती है, मुझे पार्टी से लेना देना नहीं है, भाजपा हो या कांग्रेस हो या हमारी वहां पे सपा हो या बसपा हो, कोई भी हो, मुझे चाहिए प्रदेश का विकास। विकास ऐसे नहीं होगा, विकास के लिए जो बजट आते हैं उसको भी चेक करिए कि कहाँ बजट गया है और वो लगा कहाँ पर है, ये तमाम चीजें हैं। दूसरी बात, घूसखोरी कितनी ज्यादा होती है उस पर भी लगाम लगानी चाहिए। आशा बहनों से धड़ल्ले से जब आठ सौ रुपये मिलते थे तो दो सौ रुपये उनके अस्पतालों में काट लिए जाते थे डॉक्टरों के द्वारा बिल्कुल जबरदस्ती से। ये तमाम चीजें बर्दाश्त नहीं होंगी ये आने वाले समय में, क्योंकि आप कहते हैं ये भाजपा सरकार है, साफ सुथरी सरकार है। अगर साफ सुथरी हमारी ये सरकार है तो मुझे बहुत खुशी होती, क्योंकि मोदी जी की इज्जत मैं करता हूं और आगे भी करता रहूंगा। मुझे चाहिए हमारे देश का विकास। देश का विकास तभी होगा जब हम सब जागरूक होंगे, अपने अधिकारों को मांगेंगे, सरकार से मांगेंगे, उनको राह दिखाएंगे, सही राह कहां पे क्या करना चाहिए, क्योंकि जरूरी नहीं है उनको जो अधिकारी वहां पे बैठे हैं वो सही राह दिखा रहे हो। ये तमाम चीजें हैं। तो मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों शेयर और लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। धन्यवाद।